देव दिवाली कार्तिक पूर्णिमा 2023 में कब है? इस वीडियो में पूर्ण रूप से पूजा विधि, उपाय, नियम, शुभ मुहूर्त इत्यादि की जानकारी लेंगे। जैसा कि आप सभी जानते होंगे, कार्तिक पूर्णिमा को देव दिवाली के नाम से भी जाना जाता है, ऐसी मान्यता है। इस दिन देवी देवता धरती पर जो है दिवाली मनाने आते हैं, विचरण करते हैं। जो भी भक्तजन इस दिन स्नान, ध्यान, दीपदान, दान, पुण्य पूजा पाठ विशेष करता है, उसके जीवन में खुशियों के भंडार भर जाते हैं। आप सभी को भी आवश्यक रूप से इस दिन ब्रह्म मुहूर्त में स्नान, ध्यान इत्यादि करना चाहिए। यह दिन जो है, यह महीना त्योहारों से भरा हुआ जाना जाता है। कार्तिक माह के विशेष दिन है और यह दिन तो सर्वश्रेष्ठ दिन के रूप में जाना जाता है। इस वर्ष 2023 में आवश्यक रूप से आप सभी नियम नहीं कर पाते हैं कार्तिक माह में कोई विशेष स्नान, ध्यान, पूजा पाठ का, तो आवश्यक रूप से इस दिन आप नियमबद्ध तरीके से करने का प्रयत्न करें। इस दिन आप सभी आवश्यक रूप से सबसे पहले ब्रह्म मुहूर्त में अपने घर पर स्नान करें, किसी पवित्र नदी में स्नान करने का प्रयत्न करें। आप संपूर्ण कार्तिक माह के पूजा पाठ का फल प्राप्त करेंगे। आप सभी आवश्यक रूप से कहीं नहीं जा सकते किसी पवित्र घाट पर, तो गंगा जल मिश्रित घर पर ही जल से स्नान करें। तत्पश्चात प्रभु स्मरण करें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम के पावन और दिव्य मंत्रों का जाप करें। तत्पश्चात आवश्यक रूप से दीपदान करें। जितना संभव हो तीन सौ पैंसठ बाती का दीपदान कर सकते हैं, 108 बाती का दीपदान कर सकते हैं, या सामान्य सरल तरीके से खूब खूब दीपदान करने का इस दिन विधान है। आप सभी तुलसी माता का विशेष पूजन कर कर वहाँ दीपदान करें। समी, आंवला और पीपल, बेलपत्र, देवालय, बहता हुआ पानी, आकाश दीपदान की महत्वता इस दिन कही गई है। ब्रह्म मुहूर्त में यह सभी कार्य करने का प्रयत्न करें। व्रत का संकल्प लें। पूर्णिमा का व्रत सबसे उत्तम व्रतों के रूप में जाना जाता है। आप सभी जानते होंगे माँ लक्ष्मी का पूजन, पीपल वृक्ष की पूजा विशेष तौर पर की जाती है। घर पर माँ लक्ष्मी के निमित्त और सभी देवी देवताओं को पूर्ण रूप से एक पाटे में विराजमान कर कर अखंड दीप लगाने का प्रयत्न करें। विधि विधान से पूजन करें। पूर्णिमा तिथि श्री चंद्र देवता महादेव श्री हरि विष्णु के विग्रह स्वरूप जो है सत्यनारायण भगवान को समर्पित है और अपने आप में पावन देव दिवाली इसे कहा जाता है, अर्थात देवताओं की दिवाली जो विशेष है। अपनी क्षमता अनुसार पूरे दिन भर में व्रत संकल्प लेने के तहत करें, विशेष पूजा आराधना करें, गर्म वस्तुओं का दान करें, गर्म कपड़े, अनाज, स्वर्ण दान, जल दान, भूदान, वस्त्र दान अपनी क्षमता अनुसार करने का प्रयत्न करें। भाग्य खुल जाएंगे और दुख दरिद्रता का नाश होगा। महादेव के शिवलिंग पर चावल समर्पित करें। इस दिन खीर बनाकर माँ लक्ष्मी को समर्पित करना, साथ के साथ आवश्यक रूप से कुंवारी लड़की को घर पर खीर खिलाना या सुहागिन महिला को भी भोग के स्वरूप में खीर खिलाना बहुत शुभ सर्वश्रेष्ठ कार्य के रूप में जाना जाता है। पूरे दिन भर प्रभु स्मरण करते हुए दिन निकाले। शाम के समय जब महादेव या जो है महादेव के शिवलिंग पर सफ़ेद फूलों से पूर्ण रूप से अभिषेक, पंचामृत से दूध, दही, घी, शक्कर, शहद से अभिषेक सर्वश्रेष्ठ फलों की प्राप्ति में सहायक माना जाता है। शाम को जब चंद्र देवता आपको दिखे तब आप सभी ओम चंद्रदेवाय नमः या ओम सोम सोमाय नमः कहते हुए सफ़ेद फूल, कच्चा दूध और कुछ दाने मिश्री के डालकर चंद्र देवता को अर्घ दें और खूब धूप दीप दान करें। शाम के समय आप कुछ ना कर पाते हैं तो सिर्फ यह कार्य भी आपको विशेष फलों की प्राप्ति दिलाने में सहायक होंगे। अब जानते हैं 2023 में कब पड़ने जा रही है देव दिवाली। पंचांग के अनुसार इस बार कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की जो यह महापूर्णिमा है 26 नवंबर रविवार को दोपहर तीन बजकर फिफ्टी थ्री मिनट के आसपास आरंभ हो जा रही है। इस तिथि का समापन 27 नवंबर दिन शुक्रवार को दोपहर दो बजकर पैंतालीस मिनट के आसपास होगा। उदया तिथि के आधार पर और संपूर्ण नियमों के आधार पर कार्तिक पूर्णिमा इस वर्ष 2023 में 27 नवंबर सोमवार को होगी। इसी दिन जो है कार्तिक पूर्णिमा का व्रत, स्नान, ध्यान संपूर्ण चीज़ें की जाएगी। ठीक है, स्क्रीन पर भी सभी चीज़ें दी हुई हैं, इन चीज़ों को नोट करते हुए अपनी देव दिवाली को संपूर्ण करें, परिपूर्ण करें। इस दिन से आप कार्तिक पूर्णिमा के निमित्त अगर पूर्णिमा का व्रत शुरू करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, शुभ ही शुभ है। इसके साथ साथ आप सभी अगर पूजा का शुभ मुहूर्त जानेंगे तो आवश्यक रूप से 27 नवंबर को ब्रह्म मुहूर्त में, ब्रह्म मुहूर्त से ही कार्तिक पूर्णिमा स्नान ध्यान आरंभ हो जाएगा। इस दिन ब्रह्म मुहूर्त प्रातः पाँच बजकर पाँच मिनट से पाँच बजकर फिफ्टी नाइन मिनट के आसपास तक रहेगा। ब्रह्म मुहूर्त से दिन भर कार्तिक पूर्णिमा का स्नान ध्यान दीपदान चलेगा। साथ ही कार्तिक पूर्णिमा का शुभ मुहूर्त जिसे कहा जाएगा पूजा का कह लीजिए, दीपदान का कह लीजिए या विशेष आराधना मंत्र जाप का कह लीजिए, वह अभिजीत मुहूर्त ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर बारह बजकर तीस मिनट के आसपास हो रहा है। यह चीज़ें स्क्रीन पर सभी चीज़ें मेंशन की हुई है और पूर्ण रूप से पंचांग में देखकर बताई जा रही हैं, तो विश्वास रखें कोई गलत जानकारी आप सभी तक नहीं पहुंचाई जाएंगी। इस तरह से यह जा-, दी जानकारी है, वीडियो उचित उपयोगी रहा हो तो कृपया चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जिसे आवश्यकता हो उसे ज़रूर से यह वीडियो भेज दीजिएगा। खूब खूब महादेव की सेवा, आराधना, सत्यनारायण भगवान की कथा, स्मरण, ध्यान, दीपदान करें और खूब कृपा जीवन में बरसेगी। असीम दिन है, इस दिन की परिकल्पना अपने आप में अद्भुत है। धीरे धीरे चैनल पर सभी वीडियोस आएंगी। जय माता दी।